पता है कैसे मुंह धोते हैं आप? तो कलर के लिए डाला गया। Friends, welcome to my channel NEEMA'S CORNER और मैं हूं नीमा। मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि नीमा जी जब भी हम लोग आपकी तरह Skincare करते हैं ना, हमारा फेस तो ऐसा होता है जैसे तेल की कढ़ाई में से निकल कर आए हैं, मतलब इतना ज़्यादा ऑयली हो जाता है हमारा फेस कि मैं आपको क्या बताऊं। तो अगर आपको भी ये परेशानी है ना, तो मैं आज आपकी ये सारी परेशानियां दूर करने वाली हूँ। मैं आपको कोई प्रोडक्ट के बारे में बात नहीं करूँगी, मैं आपसे सिंपल स्टेप्स के बारे में बात करूँगी और कहाँ आप गलती करते हो, कहाँ मैं गलती करती थी पहले, तो वो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो सिंपल स्टेप बाय स्टेप मैं आपको आज अपना मॉर्निंग Skincare दिखाने वाली हूँ। मैं अभी नहा धोकर आई हूँ और आज पता नहीं मेरा ये कॉलर बार बार ही ना, वो लज्जा पिक्चर देखी आपने, उसमें बार बार ही एक वो बोलता है ना उठ जाए उठ जाए, <laughs> वैसे ही बार बार ही उसको भी हो रहा उठ जाए उठ जाए। <laughs> तो चलो सबसे पहला स्टेप होता है क्लिनजर। <laughs> हम तो आज तक फेस वॉश बोलते आए थे, तो फेस वॉश जो होते हैं ये कई तरीके के आपको मिल जाएंगे। रुको मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत सारे तरीके के मिल जाएंगे आपको। सिंपल नॉर्मल वाले फेस वॉश भी होते हैं, सिंपल ब्रश वाले भी होते हैं और ये फॉर्मिंग फेस वॉश भी होते हैं। अब कौन सा वाला आपके लिए बेस्ट है? देखो आपके Skin को जो सूट हो जाए ना, चाहे वो सस्ता है चाहे वो महंगा है, वही आपके लिए बेस्ट है। आपको पचास लेने की या पचास ट्राई करने की ज़रूरत नहीं होती है। पहला पकड़ लिया, पहला मस्त सूट हो रहा है तो उसी को चलाते रहो, बार बार चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। देखो अगर आप ब्रश वाले, जैसे मुझे ये बहुत अच्छे लगते हैं ब्रश वाले, बट अगर आप ये यूज़ करते हो ना तो आपको कुछ बातों का ध्यान हमेशा रखना चाहिए। जैसे इसे क्योंकि हम लोग डायरेक्ट अपने फेस पे यूज़ कर रहे हैं तो इसमें कई बारी जैसे हमें पिंपल हुआ है उसकी प्रॉब्लम्स इसमें लग सकती हैं, तो आपको इन्हें बहुत अच्छे से क्लीन करना होता है। अगर आप ब्रश वाले, सिलिकॉन ब्रश वाले जितने भी होते हैं ना, उनके ब्रश को अच्छे से क्लीन करना होता है। अगर आप माइल्ड फेस वॉश ढूंढ रहे हो तो आप इस तरीके के जो ये होता है ना फॉर्मिंग फेस वॉश पे जा सकते हो, नहीं तो नॉर्मल वाले भी अगर आप यूज़ करते हो, हाथ में लो, पहले इस पर अच्छे से झाग बनाओ और फिर अपने फेस पे लगाओ। डायरेक्टली लेके रगड़ा और यूं यूं करके फेस वॉश करने लग गए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। और फेस वॉश करते वक्त ना कई लोग खुस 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 ऐसे कुश्ती नहीं करनी होती है मुंह धोते वक्त, बहुत ही हल्के हाथों से धोना होता है। मटर के दाने जितना फेस वॉश लेना होता है अगर आप इस तरीके का फेस वॉश ले रहे हो तो। अब इसमें हम लोग थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब क्योंकि मैं बाथरूम में तो हूँ नहीं, मैं अपना टोनर यूज़ कर लेती हूँ। थोड़ा सा थोड़ा सा मैंने इसमें ले लिया। अब इसको पहले हम अपने हाथ पे रगड़ेंगे इस तरीके से और अपने फेस को भी गीला करेंगे। हम्म। अब मैं इसे अपने फेस पे लगाऊंगी, हल्के हल्के हाथों से मसाज करूंगी। कई लोगों को मैंने देखा वो पता है कैसे मुंह धोते हैं, ऐसे भैया मुंह है ये तुम्हारा, <laughs> कुश्ती मत करो इससे। बहुत हल्के हल्के हाथों से आपने मसाज करनी होती है, बिल्कुल ऐसे नहीं करना होता, अच्छे से, और बहुत ज़्यादा भी मसाज नहीं करनी होती। देखो ये तीस सेकेंड फोर्टी सेकेंड, इससे ज़्यादा नहीं। अब मैंने कर लिया है फेस वॉश। देखो फेस वॉश करने से क्या होता है ना, क्योंकि जो आपने क्लिनजर यूज़ किया है, फेस वॉश यूज़ किया है, वो आपके पोर्स को क्लीन कर देता है, जिसकी वजह से पोर्स खुल जाते हैं। अब टोनर लगा के हम उन्हें सेट कर लेते हैं, मतलब उन्हें श्रिंक कर देते हैं ताकि उनके अंदर डस्ट ना भरे। टोनर परचेज करते वक्त, लेते वक्त एक बात का ध्यान हमेशा रखिए, बेस्ट टोनर्स वो होते हैं जो ट्रांसपेरेंट होते हैं, क्योंकि देखो इसके बाद हमें मुंह तो धोना नहीं है, तो कोई भी कलर वाले टोनर, जैसे आपको मैं दिखाती हूँ, काफ़ी सारे मेरे पास भी ऐसे हैं, देखो आप। अब ये नहीं बोला जा सकता कि ये अच्छे हैं कि बेकार है, बट इनमें कुछ ना कुछ तो कलर के लिए डाला गया है, क्योंकि किसी भी इंग्रेडिएंट में इतना कलर नहीं होता है। कोई भी गुलाब जल भी अगर आप देखोगे ना, तो कई गुलाब जल वाले जो होते हैं टोनर्स होते हैं, रोज़ टोनर्स जो होते हैं, वो इतने गुलाबी हो जाते हैं कि मैं आपको क्या बताऊँ, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि इसमें गुलाब है, जबकि एक्चुअल गुलाब जल जो होता है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है। तो आप एक बात पर भरोसा रखिए कि जो टोनर ट्रांसपेरेंट है ना वो ज़्यादा अच्छा है। चाहे मैं आपको बताऊं, मेरा फेवरेट ये है रोज़ वाटर। आप रोज़ वाटर को भी टोनर की तरह यूज़ कर सकते हो, या ये वाला आप यूज़ कर सकते हो। ये प्लम का ग्रीन टी टोनर है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो आप, बिल्कुल ये दिख रहा है, ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। इसके अलावा आप तीसरा ऑप्शन ये भी ले सकते हो, ये है वाओ का विटामिन सी, ये भी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है। मैं आपको दिखाती हूँ, देखो ये देखो। तो हमेशा कोशिश कीजिएगा कि ट्रांसपेरेंट जो बिल्कुल वाइट है ना उन्हें लीजिएगा। और टोनर को आपने डायरेक्ट या तो स्प्रे कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर हाथ पे इस तरीके से लो, इस तरीके से पुश करना है आपने अपनी Skin पे अच्छे से हल्के हल्के हाथों से। अब अब नंबर आता है फेस सीरम का। अब सीरम कई तरीके के आपको मिल जाएंगे, जैसे मैं आपको दिखा देती हूँ कुछ, जैसे कि ये होते हैं कुछ ऑयल बेस्ड सीरम, या फिर आपको मिल जाएंगे कुछ इस तरीके के जो कि होते हैं वाटर बेस्ड सीरम। इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखाती हूँ, देखो इसकी कंसिस्टेंसी आप देखो, ये बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो ये आप ट्राई कर सकते हो अपनी Skin के हिसाब से। अगर आपकी Skin बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप ऑयल बेस्ड सीरम ले लो, या फिर अगर आपकी Skin बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप इस तरीके के वाटर बेस्ड सीरम पे जा सकते हो। हाँ, सीरम अगर आप ऑयल बेस्ड लगा रहे हो ना, तो मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। जब आपने अपना टोनर अप्लाई कर रखा है ना, या आप अप्लाई कर चुके हो, थोड़ा सा टोनर अपने हाथ पे लो इस तरीके से, मतलब थोड़ा सा ना गीला होना चाहिए फेस। अब आप अपना सीरम लो अपने हाथ पे और फिर लगा लो। इससे क्या होगा, इससे ये बिल्कुल ऑयली नहीं लगेगा, आपका प्रोडक्ट भी दो बूंद में आपका काम हो जाएगा। आपको 10-15 बूंद अपने मुंह पे लगा के तेल की कढ़ाई बनने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो वो होने वाला है ऑयली Skin के लिए। तो आप एक चीज़ और यूज़ कर सकते हो, वो है एलोवेरा जेल। बिल्कुल आपको ये टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, यार मैंने फलाना सीरम नहीं लगाया मेरी Skin ख़राब हो जाएगी, मैंने ये वाली महंगी क्रीम नहीं लगाई। एलोवेरा जेल भी बहुत अच्छा काम करता है। कोई भी प्योर एलोवेरा जेल आप ले सकते हो, स्पेशली अगर आपकी Skin बहुत ज़्यादा ऑयली है ना, तो एलोवेरा जेल आपके लिए बिल्कुल मस्ट है। तो ये मैंने थोड़ा सा एलोवेरा जेल ले लिया, हाथों पे रगड़ लीजिए अच्छे से और इस तरीके से लगा लीजिए। कोई भी क्रीम जब आप अपने फेस पे लगा रहे हो, कोई भी सीरम आप जब अपने फेस पे लगा रहे हो, वो मैटर करता है कि आपने कितने अच्छे से अपनी Skin पे एब्जॉर्ब करवाया है। अब करवाया कैसे है, आपने हल्के हाथों से मसाज करनी है ऊपर की तरफ। कई लोग मुझे बोलते हैं कि यार आपकी Skin इतनी फ्लॉलेस कैसे है। नहीं भाई, आपको मेरा इतना चेहरा दिख रहा है, मैं आपको दिखाऊं, देखो मेरे फेस पे भी पिंपल है, मेरे फेस पे भी इतने सारे स्पॉट्स हैं। और मैं अगर आपसे बात करूँ ना, मुझे बहुत डर लगता है, मैंने आज तक अपने फेशियल हेयर भी ढंग से रिमूव नहीं किया। आप इधर भी देख सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि हमारी Skin बिल्कुल परफेक्ट होती है, बिल्कुल भी नहीं होती है। हमारी Skin बिल्कुल आपकी तरह है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमें भी होती हैं। उल्टा हमें तो ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है क्योंकि हमें रिव्यू करने के लिए बहुत सारी पचासियों चीज़ें नई रोज़ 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 ट्राई करनी पड़ती है। तो इसे हम अच्छे से एब्जॉर्ब होने देंगे। देखिए एलोवेरा जेल मैंने लगाया है और बिल्कुल मेरी Skin ऑयली नहीं हुई है। हाँ, मैं आपको बोलती हूँ, अगर आप ऑयल लगाते हो तो इसको भी लगाने का ट्रिक सबसे आसान मैं आपको दिखा देती हूँ। सिर्फ दो बूंद, देखो दो बूंद ज़िंदगी के, दो बूंद फेस के <laughs> दो बूंद लेना है आपने। बिल्कुल भी आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं कि मेरे यहाँ पे नहीं लगा, यहाँ पे नहीं लगा। हम इस दो बूंद को ही पूरे फेस पे लगा देंगे। कैसे? थोड़ा सा इसमें टोनर मिलाएंगे। अब क्या होगा, अब इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल रनी हो गई है। जो होता है ना वाटर बेस, हमने ऑयल बेस सीरम को वाटर बेस सीरम बना लिया है। अब इसे हम अपने फेस पे लगा लेंगे। तो अगर आप कोई भी फेशियल ऑयल लगाते हो और आपको लगता है कि आपका Skin बहुत ज़्यादा ऑयली हो गया है, तो ये तरीका अपनाओ। ऑयल को थोड़ा सा टोनर में मिक्स करो, हाथ पे रगड़ो। देखो हाथ पे किस लिए रगड़ रही हूँ मैं, ताकि वो थोड़ा सा ना गर्म हो जाए। कोई भी तेल जब गर्म हो जाता है ना हल्का सा, तो वो ज़्यादा अच्छा वर्क करता है, चाहे वो आपके बालों के लिए हो, चाहे वो आपकी Skin के लिए हो। तो अब ये हमारा लग चुका है। देखो अब मैंने ऑयल लगाया ना, सिर्फ दो बूंद ने मेरे फेस को थोड़ा सा चिप चिप बना दिया। तो इसे हम थोड़ा सा एब्जॉर्ब होने देंगे। अब नंबर आता है अंडर आई क्रीम का। देखो अंडर आई क्रीम लगा लो, चाहे आप अंडर आई ऑयल लगा लो, कुछ भी लगा सकते हो, बट अंडर आई मॉइस्चराइजर्स अलग होते हैं नॉर्मल फेस के मॉइस्चराइजर से। ऐसा नहीं है कि मुंह पे जो क्रीम लगाई वही आंखों के नीचे रगड़ ली सब ठीक हो जाएगा, नहीं।
इनकी जो कंसिस्टेंसी होती है ना, ये थोड़ी सी थिक होती है। आप चाहे तो कैस्टर ऑयल को भी यूज़ कर सकते हो। और इसे लगाने का क्या तरीका होता है, आपकी जो रिंग फिंगर है ना, इसमें ले लो ज़र्रा सा। देखो मैं आपको दिखाती हूँ, दिख रहा है आपको? ये दोनों पे मैं लूँगी इस तरीके से। अब इस तरीके से लगा लेंगे इसको, हल्के हल्के हाथों से यहाँ पे पुश करते हुए, क्योंकि आजकल हम लोग फ़ोन टीवी बहुत ज़्यादा देखते हैं, दिन भर फ़ोन पे ही लगे रहते हैं, तो डार्क सर्कल्स हो जाते हैं, और नहीं होते हैं तो भी लगा लो ताकि आगे भी ना हो। तो अच्छे से इसे हम इस तरीके से कर लेंगे मसाज। तो कभी भी ये मत सोचिएगा जो मैं फेस पे क्रीम लगा रही हूँ उसे ही अंडर आई पे लगा लेती हूँ, नहीं। अंडर आई के लिए आप कैस्टर ऑयल का भी यूज़ कर सकते हो, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हर टाइम ये मत सोचा कीजिए कि फ़लाने यूट्यूबर ने इतनी महंगी क्रीम बताई है, उस यूट्यूबर ने इतनी महंगी क्रीम बताई है तो वो अच्छी होगी, या उस वाले यूट्यूबर ने इस ब्रांड की बुराई कर दी, उस वाले यूट्यूबर ने इस ब्रांड के इस प्रोडक्ट को बेकार बोला है तो ये बिल्कुल बेकार होगा। देखो मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहती हूँ, हर बंदा अपनी जेब के हिसाब से ही प्रोडक्ट खरीदता है, चाहे वो उसकी यूज़ करने के बाद अच्छाई करे चाहे वो उसकी बुराई करे। मैं भी ऐसे ही ब्रांड को परचेज़ कर सकती हूँ जो मेरे बजट में आते हैं। मैं कोई फरसाली के या फिर हुडा ब्यूटी के आई शेडो पैलेट्स या फरसाली के फेस सीरम्स को ख़रीद के उनके बारे में डिस्कस करूँ, ये मेरे बजट से बाहर है। इसीलिए हमें लगता है कि वो जो महंगे वाले प्रोडक्ट है ना, वो बिल्कुल माइंड ब्लोइंग होंगे। आता है मॉइस्चराइज़र का। मॉइस्चराइजिंग के लिए हम फेस क्रीम्स को यूज़ करते हैं। कई तरीके के मॉइस्चराइज़र आपको मिल जाएंगे, ये भी कई तरीके के आपको मिलते हैं, चाहे वो वाटर बेस हो चाहे वो क्रीम बेस हो। अब अगर आपकी Skin बिल्कुल ड्राई है तो आप इस तरीके के मॉइस्चराइजिंग को यूज़ कर सकते हो, मॉइस्चराइजर्स को। और अगर आपकी Skin ऑयली है तो इस तरीके के वाटर बेस लो। देखो मेरे पास दोनों इसीलिए हैं क्योंकि मेरी Skin, हम इतने प्रोडक्ट्स को यूज़ करते हैं ना, कभी बिल्कुल ड्राई हो जाती है, कभी बिल्कुल ऐसा लगता है तेल की दुकान हो चुकी है <laughs> तो हमारे पास तो हर तरीके के होते हैं। बट आपकी Skin इतनी जल्दी जल्दी चेंज नहीं होती है, तो आप कोई भी एक प्रोडक्ट अपनी Skin टाइप के हिसाब से ले सकते हो। उसे हम अच्छे से अपने फेस पे लगा लेंगे और फिर हमारा Skin केयर हो जाएगा पूरा। लास्ट स्टेप जो होता है वो होता है सनस्क्रीन का। आप सनस्क्रीन में भी कई तरीके के आपको मिल जाएंगे। देखो अगर आपने घर में ही रहना है पूरा दिन तो आप एस पी एफ थर्टी तक ज़रूर यूज़ करो। अगर आपने बाहर जाना है तो एस पी एफ फिफ्टी तक आप यूज़ कर सकते हो। मुझे जो पसंद है वो होते हैं स्प्रे वाले, क्योंकि ये ना आपकी Skin को और ज़्यादा ऑयली नहीं करते। देखो हमने वैसे ही चार पांच चीज़ें लगा ली, अब हम एक सनस्क्रीन भी लगा लेंगे तो वो ज़्यादा ऑयल नहीं करता। तो आप वाटर बेस लगा सकते हो, सिंपल सा टोनर की तरह स्प्रे कर लो, या फिर आप क्रीम बेस भी लगा सकते हो। तो मैं अभी ये वाला यूज़ करने वाली हूँ ज़रा सा, क्योंकि ये फिज़िकल सनस्क्रीन है, ये बिल्कुल एब्जॉर्ब नहीं होता है Skin पे और ये बिल्कुल ऑयली भी नहीं करता।
तो अब मैं इसे लगा लूँगी अपने फेस पे और स्प्रे वाले को अपनी बॉडी पे अच्छे से लगा लूँगी। तो ये हो गया हमारा मॉर्निंग Skincare पूरा। अब लिप बाम लगा लेंगे और बस हो गया हमारा Skincare. सिंपल सी बातों को आपने ध्यान रखना होता है। कभी भी किसी भी इन्फ्लुएंसर की इतनी बातें मत सुनिए कि आपको लगे कि बस इसने जो बोल दिया ना वो तो मुझे चाहिए ही चाहिए। नहीं, कुछ चीज़ें मैंने आपको बोली हैं, उन बातों का ध्यान हमेशा रखिए। अगर आप फेस वॉश ब्रश वाले यूज़ करते हो तो उन्हें अच्छे से क्लीन करो, अदरवाइज़ आप ये कंप्लेन करोगे कि ये वाला फेस वॉश तो बिल्कुल बेकार है। नहीं, आपने उसे क्लीन नहीं किया, इसीलिए पिछली बार का फेस वॉश वो आपके इस बार भी लग रहा है और वो प्रॉब्लम्स आपको दे रहा है। दूसरी चीज़, टोनर हमेशा ट्रांसपेरेंट टोनर्स को ढूंढिए और उन्हें यूज़ कीजिए, क्योंकि क्या होता है ना, टोनर लगाने के बाद या हम ये जो फेस क्रीम वगैरह लगा रहे हैं इसके बाद हम कोई फेस वॉश तो कर नहीं रहे, और टोनर पहली ऐसी चीज़ होती है जो आपके धुले हुए मुंह पे लग रही है, तो समझो वो सबसे पहले एब्जॉर्ब होती है। अगर वही चीज़ बेकार होगी ना तो आपकी Skin बेकार हो ही जाएगी। तो अच्छा सा टोनर ढूंढ लो अपने लिए, बिल्कुल जो हो ट्रांसपेरेंट वाला <laughs> तो उसे ट्राई ज़रूर करो। तो ये था मेरा मॉर्निंग का Skincare. उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया। थोड़ी सी भी अगर नॉलेज मिली है इससे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। वैसे तो ये वीडियो I think थोड़ा सा ज़्यादा ही लंबा हो गया है, तो थोड़ा सा अगर इन्फॉर्मेशन मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you, thanks for watching.